गीता का सार्व तुम भूत का शूक न करो भविश्य का डर न करो वर्तमान चल रहा है तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो तुम क्या लाए थे जो खो दिया तुमने क्या पैदा किया था जो नाश हो गया न कुछ तुम लेके आए जो लिया यही से लिया जो दिया यही पर दिया जो लिया उस परमात्मा से लिया जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था और आगे किसी और का होगा तुम इसको अपना समझकर प्रसन होते हो और यही प्रसनता तुम्हारे दुख का कारण है परिवर्तन संसार का नियम है जिसको तुम मृत्त समझते हो यही तो जीवन है एक मिनट में तुम करोन के स्वामी होते हो दूसरे हिक्षण दरिद्र बन जाते हो तेरा मेरा छोटा वड़ा अपना पराया मनसी मिटा दो फिर सब तुम्हारा है तुम सब के हो न यह शरीर तुम्हारा है न तुम इस शरीर के हो यह आग मिट्टी पानी वायू से बनता है इसी में लीन हो जाता है फिर भी तुम्हारी आत्मा वैसी की वैसे स्थिर है फिर तुम क्या हो तुम अपने आपको उसके अरपण करो यही सबसे उत्तम सहारा है जो उसके सहारे को जानता है वह शोक भय और चिल्ता से सरवदा के लिए मुक्ति पा जाता है जो कुछ भी करो प्रभू के आरपण कर ऐसा करने से सदा जीवन मुक्ति का आनंद अनुभाव करेगा तथा शरीर त्याकते ही तत्खण लीन होगा